25,000 अगर संख्या बढ़ रही है तो कम्युनिटी स्प्रेड निश्चित तौर पर हुआ होगा, ऐसा एक अंदेशा हुआ है।
मुंबईकर है वो अभी थोड़ा सा उभर रहा है, अब तुरंत ये होता है तो बहुत ही खराब घर घर में अवस्था हो जाएगी।
जिस मुंबई शहर में कोरोना हर दिन 10,000 से ज्यादा लोगों को चपेट में लेकर बेलगाम होता जा रहा है, खतरे को हर पल बड़ा बना रहा है, उस मुंबई में अगर एक साथ लाखों लोगों को इलाज की जरूरत आ पड़ी तब कौन बचाएगा उनकी जान? क्योंकि मुंबई में लोगों को बचाने वाले रक्षक ही अब हो रहे हैं कोरोना से बीमार।
हमारी जितनी भी पोटेंशियल है वो पूरी पोटेंशियल हम यूज कर रहे हैं। करीबन 1.75 लाख से 2 लाख टेस्ट रोज होना चाहिए।
ये ऐसे ही 20,000 के ऊपर रुग्ण पाए जा रहेंगे तो लॉकडाउन लगाना जरूरी होगा।
जिस मुंबई में अस्पताल पिछले 5 दिन में ही 15% से ज्यादा मरीजों से भर जाए, उस मुंबई में अगर हर रोज 20,000 कोरोना केस आने लगे, मरीजों को एक साथ अस्पताल पहुंचाने लगे, तब उन मरीजों की जिंदगियां कौन बचाएगा? क्योंकि मुंबई को बचाने वाले रक्षकों पर ही कोरोना अब प्रहार कर रहा है। मुंबई को बचाने वाले जिन रक्षकों की आज हम यहां बात कर रहे हैं, वो रक्षक कोई और नहीं, डॉक्टर हैं। वो डॉक्टर जिनके कंधों पर देशवासियों को कोरोना और उसकी तीसरी लहर से बचाने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। लेकिन ऐसे ही डॉक्टरों से जुड़ी मुंबई महाराष्ट्र से चिंता बढ़ाने वाली खबर सामने आई है। महाराष्ट्र में कोरोना के बढ़ते खतरे के बीच अलग अलग जिलों में 218 रेजिडेंट डॉक्टर कोरोना से संक्रमित हो गए हैं। सिर्फ 4 से 5 दिनों में ही महाराष्ट्र के इतने सरकारी डॉक्टरों पर कोरोना का कहर टूटा। और इसमें भी बड़ी बात यह कि संक्रमित 218 रेजिडेंट डॉक्टरों में 199 डॉक्टर अकेले मुंबई शहर के हैं। ये डॉक्टर मुंबई के अलग अलग सरकारी अस्पतालों में अपनी सेवाएं दे रहे थे और इसी दौरान कोरोना संक्रमण की चपेट में आ गए।
मौजूद है मुंबई के जेजे अस्पताल के बाहर और राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों के बीच डॉक्टरों को लेके एक परेशान करने वाली खबर आई है। कुल 218 रेजिडेंट डॉक्टर जो हैं वो अब तक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। बीते 4 दिनों में ये आंकड़ा बढ़कर 1 से 218 तक हुआ है। बताया ये भी जा रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में यह आंकड़ा जो है वो 300 या 400 के पार भी जा सकता है।
यानी जिन डॉक्टरों पर इस वक्त मुंबई वासियों को कोरोना से बचाने का जिम्मा है और जो इस वक्त सबसे आगे रहकर कोरोना से देश के लिए जंग लड़ रहे हैं, खुद उन पर अब कोरोना का प्रहार हो रहा है, वो बीमार हो रहे हैं। ये डॉक्टर अविनाश दहीपाले हैं, जो सेंट्रल मार्ड यानी Maharashtra association of resident doctors के अध्यक्ष हैं। ABP news से बातचीत में अविनाश क्या कहते हैं, सुनिए।
सिर्फ निवासी डॉक्टर ही पॉजिटिव आ रहे हैं ऐसी बात नहीं है, पूरे हमारी फैकल्टी से भी हमारे लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं। फिर हमारे जो इंटर्न हमारे साथ काम करते हैं वो भी पॉजिटिव आ रहे हैं अभी फ़िलहाल तो। इसलिए जो हमारे डॉक्टर्स है पूरे सिम्टोमेटिक है और most of them are in home isolation and half of them like are in hospitalize.
Mumbai में अब तक जो 199 रेजिडेंट डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, उनमें मुंबई के सबसे बड़े जेजे सरकारी अस्पताल के 61 डॉक्टर हैं, सायन अस्पताल यानी लोकमान्य तिलक म्युनिसिपल अस्पताल के 50 डॉक्टर, मुंबई सेंट्रल के नायर अस्पताल के 40 डॉक्टर, परेल के केईएम अस्पताल के 40 डॉक्टर और जुहू स्थित कूपर हॉस्पिटल के 8 डॉक्टर शामिल हैं, जबकि बाकी 18 डॉक्टर ठाणे, नागपुर, धुले और लातूर जिलों के सरकारी अस्पतालों के हैं। महाराष्ट्र देश के उन 25 राज्यों में सबसे ऊपर बना हुआ है जहां कोरोना का खतरा बढ़ रहा है। मुंबई में केस हर दिन रिकॉर्ड बना रहे हैं। कोरोना के साथ ओमिक्रॉन विस्फोट भी हो रहा है। नए साल की शुरुआत के साथ बीते सिर्फ 4 दिनों में ही मुंबई में कोरोना मामले 34% तक बढ़े हैं। मुंबई में 1 जनवरी को 6,347 कोरोना मामले सामने आए थे। 2 जनवरी को 8,063, 3 जनवरी को 8,082 नए केस सामने आए और इसके अगले दिन 4 जनवरी को 10,860 मामले मिले। यानी 3 जनवरी की तुलना में 4 जनवरी को कोरोना मामलों में 34% का उछाल देखने को मिला। पूरे महाराष्ट्र की बात करें तो 4 जनवरी को पूरे राज्य में 18,466 नए कोरोना मामलों की पुष्टि हुई। संक्रमण दर 13% से ज्यादा दर्ज की गई। इसी से आप महाराष्ट्र और मुंबई में बढ़ते कोरोना के खतरे को समझ सकते हैं।
महाराष्ट्र में एक बार फिर से कोरोना की परिस्थिति बिगड़ती जा रही है, खासकर मुंबई में हालात दिन पर दिन बिगड़ते जा रहे हैं। हम इस वक्त मौजूद हैं मुंबई के नायर अस्पताल के बाहर और आज खबर ये मिली है कि जो रेसिडेंट डॉक्टर्स हैं वो बड़ी संख्या में कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। ऐसे में सवाल सरकार से ये है कि अगर इतनी बड़ी संख्या में डॉक्टर पॉजिटिव पाए जाते हैं तो किस तरीके से सरकार जो है वो संक्रमित मरीजों का इलाज मुहैया करा पाएगी।
इस बीच Tata Institute of Fundamental Research यानी TIFR से जुड़ी टीम के नए अनुमान ने मुंबई की चिंता और बढ़ा दी है, जिसमें कहा गया कि मुंबई में 6 से 13 जनवरी के बीच कोरोना के मामले चरम पर पहुंच सकते हैं और ऐसे मामलों में कमी आने में एक महीने का वक्त लग सकता है। हालांकि महाराष्ट्र सरकार मुंबई समेत पूरे राज्य में कोरोना के बढ़ते खतरे से निपटने के लिए हर तरह की तैयारी का दावा कर रही है। बंदोबस्त भी लगातार बढ़ाए जा रहे हैं। सरकार हर हालात पर नजर रखे हुए है। मुंबई में डिप्टी सीएम अजीत पवार ने कोरोना टास्क फोर्स के साथ समीक्षा बैठक की, जिसमें राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे भी मौजूद थे। बैठक के बाद राजेश टोपे ने कई बड़ी बातें कहीं।
तो संख्या बढ़ रही है तो संख्या के माध्यम से निश्चित तौर पर उसकी चिंता जरूर है। आज की संख्या 25,000 है, तो 25,000 अगर संख्या बढ़ रही है तो थोड़ा निश्चित तौर पर कम्युनिटी स्प्रेड निश्चित तौर पर हुआ होगा। 25,000 भी अगर है तो भी करीबन 90% एसिम्टोमेटिक है।
ये जानकारी देते वक्त महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कम्युनिटी स्प्रेड का भी जिक्र किया। हालांकि साफ कुछ भी नहीं कहा, लेकिन मुंबई जैसे महानगर में अगर ऐसी नौबत आती है और तीसरी लहर का सामना अगर मुंबई वासियों को करना पड़ा तो तब सबसे ज्यादा अस्पतालों में ही लोग नजर आएंगे। और ऐसे गंभीर हालात में अगर डॉक्टर ही संक्रमण का शिकार होते जाएंगे तो तब की स्थिति क्या होगी, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है, क्योंकि दूसरी लहर में मुंबई ने क्या क्या झेला वो सबको पता है। अब यहां महाराष्ट्र और मुंबई में रेजिडेंट डॉक्टरों से जुड़ा आंकड़ा भी देख लीजिए। महाराष्ट्र में 23 जिला अस्पतालों को मिलाकर छोटे बड़े अस्पताल और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की संख्या करीब 13,000 है। 7500 से ज्यादा डॉक्टर स्वास्थ्य विभागों के तहत अपनी सेवाएं दे रहे हैं। 25% डॉक्टरों के पद खाली पड़े हैं, यानी करीब 2600। आंकड़े बताते हैं कि महाराष्ट्र में औसतन हर 16,000 लोगों के लिए सिर्फ एक डॉक्टर है, जबकि मुंबई में औसतन हर 1900 लोगों के लिए एक डॉक्टर। महाराष्ट्र में रेजिडेंट डॉक्टर की बात करें तो उनकी संख्या करीब 4500 है। इनमें से 2000 रेजिडेंट डॉक्टर मुंबई के अस्पतालों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं।
पहले ओमिक्रॉन के बहुत कम केसेस थे, एक एक केस, एक आध केस आते थे। आज स्टेट में पूरे 700 केसेस है। हमने किधर भी ज़्यादातर मतलब भीड़ भाड़ ऐसी की नहीं थी और उसके हिसाब से ये सब ट्रीटमेंट के दौरान ही हमारे लोग इन्फेक्टेड हो गए।
और जेजे, सायन, नायर और कूपर जैसे अस्पताल मुंबई के बड़े और प्रमुख सरकारी अस्पतालों में गिने जाते हैं, जहां के डॉक्टरों पर कोरोना अब प्रहार कर रहा है, उन्हें बीमार कर रहा है। ऐसे समय में जब मुंबई को डॉक्टरों की ही सबसे ज्यादा जरूरत है और आगे ये जरूरत बहुत बढ़ सकती है। क्यों? वो मुंबई की दो ताजा तस्वीरों को देखकर आप समझिए। एक तस्वीर मुंबई के बोरीवली की है, जहां भीड़ इस बढ़ते कोरोना के खतरे में भी कम नहीं हो रही, जबकि कई पाबंदियां हैं। दूसरी दादर की, जहां लोग मास्क में तो दिखे लेकिन दूरी का पालन नहीं किया और पालन करवाने का जिम्मा जिन पर है वो भी नदारद।
ABP news आपको रखे आगे।